om shanti. आज 15 मार्च है। मीठे प्यारे बाबा की साकार मुरली के 10 मुख्य पॉइंट सुनते हैं। पहला है, बाबा ने हमारा ध्यान खिंचवाया है अपने स्वभाव संस्कार को परिवर्तन करने के लिए, क्योंकि हम सभी आत्माओं को जो आगे नहीं बढ़ने दे रही है चीज, वो है अंदरूनी आत्मा के जन्म जन्मांतर के संस्कार। और संस्कार आत्मा के अंदर इस कदर फीड हैं जैसे कि लेयर पे लेयर चढ़ जाती है और उसको निकालना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन असंभव नहीं है। तो बाबा कह रहे हैं कि कड़े संस्कार आत्मा कितने ज्यादा हो गए हैं कि वो सूक्ष्म रूप में विघ्न बहुत बड़ा बन जाते हैं। और इन संस्कारों को अगर हम समाप्त करना चाहते हैं सचमुच दिल से, तो हमें क्या करना पड़ेगा? महसूसता की शक्ति को प्रयोग करना पड़ेगा। अगर हम सचमुच ये रियलाइज कर लेते हैं कि ये जो मेरा स्वभाव है, ये जो मेरा संस्कार है, सचमुच ये मेरे लिए विघ्न है, ये माया का रूप है, तो वो संस्कार अटेंशन देने के बाद निकल सकता है। लेकिन यदि हम उस संस्कार को स्वीकार नहीं करते हैं, देवीमानवश अपनी बात ही आगे रखना चाहते हैं, किसी की बात सुनना ही नहीं चाहते हैं, तो बाबा कहते क्या होता है, कई बार माया आत्मा को इतना वशीभूत कर देती है कि रॉन्ग भी रॉन्ग नहीं लगता है, है ना। संस्कार का मोटा रूप तो मर जाता है, लेकिन उसकी जो लकीर सी है सांप माफिक, वो लकीर बहुत परेशान करती है, समय समय पर धोखा देती रहती है। तो आत्मा इतना परवश हो जाती है कि महसूस ही नहीं करना चाहती है कि ये मेरे अंदर संस्कार है, ये मेरा रावण का संस्कार है, मेरे अंदर छिपा हुआ है और ये मुझे पुरुषार्थ करने नहीं दे रहा है। तो बाबा हमें शिक्षा दे रहे हैं कि यदि आप रोज अपनी जांच करेंगे, रियलाइज करेंगे, फिर जा कर के आप मायाजीत बन सकते हो, क्योंकि रियलाइजेशन की जो पावर है वही हमें पुराने स्वभाव संस्कारों से मुक्त कर सकती है, इस विघ्न से मुक्त कर सकती है। और दूसरा पॉइंट है, मेरेपन के अनेक रिश्तों को अब समाप्त करो। कितना मेरा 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 पूरा दिन भर लगा रहता है, है ना। कई आत्माओं के नेचर में मैं मेरा बहुत ज्यादा यूज करते हैं। तो जैसे हमारी दादियां थे तो दादियां हमेशा हम वर्ड यूज करते थे। तो मैंपन मेरेपन को निकालना है। जितना ही मैंपन मेरापन रिश्तों में जो बुद्धि आत्मा की फंसी हुई है, रिश्तों से निकलते जाएंगे, मैंपन से बाहर आते जाएंगे, तभी हम फरिश्ता बन सकते हैं।
और तीसरा पॉइंट है, बाबा कहते बच्चे भल कितने भी तूफान आए, तूफान तो आने हैं क्योंकि रावण के राज्य में रह रहे हो, हिलाने के लिए आएंगे, तूफान आएंगे, लेकिन कर्मेंद्रियों से कभी तुमको विकर्म नहीं करना है। बाबा कहते बच्चे सुनाते हैं, बाबा माया ने जादू कर दिया और माया बहुत तंग करती है, हराती है। तो बाबा बच्चों को धीरज देते हैं, कहते मीठे मीठे बच्चे बस तुम याद करो, याद की यात्रा से आत्मा की जंग उतरेगी और यही मायाजीत बनने का साधन है। चौथा पॉइंट है, बाबा कहते राजाई पाना भी कोई मासी का घर नहीं है, बहुत मेहनत का काम है। तो अपने आप से पूछो, अपने दिल से पूछो कि हम कितना मेहनत करते हैं, कितना बेहद के बाप को याद करते हैं, कोई ऐसा कर्म तो नहीं करते हैं जिससे हमारी कमाई चट हो जाए, है ना, कोई भूल तो नहीं करते हैं। बाबा कहते सबसे बड़ी भूल क्या करते बच्चे, बाप को भूल जाते हैं। तो अपने आप को खबरदार करना है, बाबा को भूलना नहीं है, क्योंकि बाबा ही हम बच्चों को रावण की जंजीरों से छुड़ाने आए हैं। और पांचवा पॉइंट है, बाबा कह रहे हैं कि तुम आधा कल्प से विषय सागर में गिरे हो और पूरा माया का दास बने हो, है ना। लेकिन अभी बाबा तुमको सत्यनारायण की कथा सुना रहे हैं, तो इस कथा को बहुत ध्यान से सुनो और इस पुरानी दुनिया से वैराग्य धारण करो। बाबा कहते शमशानी वैराग्य नहीं, जैसे मनुष्य को शमशान घाट तक वैराग्य आता है और बाद में वैसे के वैसे हो जाते हैं, ऐसे नहीं करना। लेकिन देह सहित देह की दुनिया को भूलना है, फिर जाकर के तुम आत्माएं बहुत अच्छे से पुरुषार्थ कर सकती हो और इस विषय सागर से बाप तुमको निकाल सकते हैं। लेकिन बाबा कहते ऐसा कोटों में कोई निकलता है, क्योंकि मैक्सिमम आत्मा को क्या होता है, माथा माया खराब कर देती है। छठा पॉइंट है, बाबा कहते अभी बाप आए हैं सभी का कल्याण करने, क्योंकि बाबा है कल्याणकारी, है ना, और सारी दुनिया का अकल्याण हो चुका है, सारी आत्माएं रावण की दलदल में फंस गई है। बाबा कहते तुम्हें दलदल से औरों को निकालना है, खुद भी निकलना है, औरों को भी निकालना है। लेकिन ऐसा ना हो कि औरों को निकालते निकालते कई खुद ही फंस जाते हैं, तो इसका बहुत अटेंशन देना है। और अपवित्र बन पड़ती कई आत्माएं, फिर जो उनकी कमाई हुई होती है वो सारी चट हो जाती है, माना खत्म हो जाती है। इसलिए बाबा कहते खबरदार रहना, काम चिता पर बैठने से तुम पहले से बहुत काले बन चुके हो, अब ये गोरा बनने का समय है।
और बाबा तुमको गोरा बनाने के लिए आए, फिर से पावन देवता बनाने के लिए आए हैं। इसलिए बच्चों को बहुत बहुत मेहनत करनी है अपने आप को दलदल से बाहर निकालने की। आगे सातवां पॉइंट है, बाबा कहते कि देखो बच्चे, भारत कितना सालबंद था, इसमें अथाह धन था, है ना। और द्वापर तक भी बाबा कहते देखो आप लोगों ने सोमनाथ का मंदिर बनाया तो कितना आलीशान बनाया, तो मंदिर में इतना पैसा लगाया तो खुद के पास कितना होगा, है ना। तो किसने दिया था? वो बाप ने दिया था ना। इसलिए शास्त्रों में क्या गायन है कि सागर ने भर भर करके थालियां दी। तो कौन सी थालियां दी? ज्ञान रत्नों की। तो बाबा कहते संगम पर बाबा स्वयं सागर तुम बच्चों के पास आते हैं और तुम्हारी झोली ज्ञान रत्नों से भर देते हैं। तो ये ज्ञान रत्न तुम सबको बांटो। बाबा कहते तुम अच्छी तरह से पढ़ो, स्कॉलरशिप लो, ऊंच से ऊंच डबल सिरताज बनो, तुम्हारे ऊपर है। जो पढ़ेगा, जितना पढ़ेगा उतना उसको मिलेगा, नहीं पढ़ेगा तो गरीब प्रजा, दास दासियां कुछ ही बनेगा, है ना। लेकिन बाबा कहते कई ऐसे हैं जो बाबा को फर्क भी दे देते हैं, तो बाबा कहते फिर क्या कहेंगे उनके लिए, ड्रामा। ठीक है। और आठवां पॉइंट है, बाबा कहते भगवान उवाच है कि मुझे याद करो, स्वयं को आत्मा समझो, है ना। तो इस पर पूरा दिन अटेंशन देंगे। बाबा कह रहे तुम औरों को बताओ कि इस दुनिया से, देह से ममत्व मिटा दो तो ही तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। और ऐसी दुनिया में तुमको बाबा ले जाएंगे जहां कभी बीमारी नहीं आएगी, तुमको काल नहीं खाएगा, आयु भी बहुत बड़ी होगी, दुख की कोई बात नहीं होगी। नौवां पॉइंट है, बाबा कहते इस ज्ञान मार्ग में बहुत विघ्न पड़ते हैं। विघ्न पड़ने का कारण क्या है कि यहाँ पर बाप तुमको पवित्र बनने की प्रतिज्ञा कराते हैं। तुम आत्माएं द्रौपदियां हो, बाप तुम्हारी लाज बचाने के लिए आए हैं और तुम पार्वतियां भी हो, है ना। बाप तुम्हें अमर कथा सुना रहे हैं, अमर लोक में ले जाने के लिए। वहां अकाले मृत्यु नहीं होती, कभी हार्ट फेल नहीं होता, किसी प्रकार का कोई दुख दर्द नहीं होता है। ठीक है। दसवां पॉइंट है, बाबा ने कहा कौन सी ऐसी बात है कि जो भक्ति मार्ग वाले भी पसंद करते हैं और ज्ञान मार्ग वाले भी कॉमन है, वो है स्वच्छता। तो भक्ति मार्ग में भी स्वच्छता को पसंद करते हैं, लेकिन वो सारी स्वच्छता बाहरी रूप तक ही रह जाती है।
बाबा आत्मा को स्वच्छ बनाते हैं, ठीक है। वो आत्मा वहां क्या समझती है कि आत्मा निर्लेप है, आत्मा पर कोई लेप क्षेप नहीं चढ़ता, इसलिए वो तन को धोते हैं, तन को स्वच्छ बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। उसके लिए गंगा स्नान करेंगे, है ना। लेकिन बाबा यहाँ क्या कर रहे हैं, आत्मा को पवित्र बना रहे हैं। आत्मा पवित्र तब बनेगी जब हम योग अग्नि में उसको तपाएंगे। भक्ति में गायन भी है ना कि मूत पलीती कपड़ धोए। बाबा आत्मा रूपी कपड़ा स्वच्छ करते हैं। भक्ति में स्वच्छ करते हैं शरीर को, क्योंकि वहां मानना है कि जो भी कर्म कर रहा है शरीर कर रहा है, लेकिन वास्तव में जो भी कर्म कर रही है शरीर द्वारा आत्मा कर रही है। जब आत्मा नहीं है तो डेड बॉडी है शरीर, तो कोई कर्म थोड़ी करता है। तो इसलिए बाबा आत्मा को स्वच्छ बनाने के लिए योग अग्नि में आत्मा को डालते हैं, जिससे आत्मा स्वच्छ बनती है और फिर उसको घर जाने के लिए पंख मिल जाते हैं। ओम शांति।